दिव्यांश जी लिखते हैं कि सर मुझे नहीं पता मेरा मैसेज आप तक पहुंचेगा कि नहीं, बट जो भी हो हर तरफ से कंफ्यूज होने के बाद आप मुझे लास्ट उम्मीद दिखाई दे रहे हैं। सर मेरा नाम दिव्यांश है। देखो आपका मैसेज भी पहुंचेगा और आपको सटीक आंसर भी दिया जाएगा। आपका क्वेश्चन देखते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं B S C one year Veer Bahadur Singh Purvanchal university Jaipur से कर रहा हूँ, C B S E board twelfth की मार्कशीट से, और अगले साल जब मैं B S C second year में रहूँगा तो मैं बी फार्मा करना चाहता हूँ यूपी बोर्ड ट्वेल्थ मार्कशीट से। सर मैं दोनों मार्कशीट एक साथ कभी नहीं दिखाऊंगा, तो क्या सर मैं कर लूँ, मेरी कोई मार्कशीट कटेगी तो नहीं? और हाँ सर, मैं B S C Veer Bahadur Singh Purvanchal university से करूंगा, लेकिन बी फार्मा किसी अदर यूनिवर्सिटी से करूंगा, ठीक है। अब समझो, देखो दिव्यांश जी मेरी बात सुनो अच्छे तरीके से, आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। आप एक ही यूनिवर्सिटी से करो तो भी अगर वो वैलिड कर देते हैं तो भी आप कर सकते हो। लेकिन आप याद रखो, देखो आप जब बीएससी करोगे ना तो बीएससी की फील्ड अलग है और फार्मेसी की फील्ड अलग है, है ना। दोनों की बात अगर करें तो आप अगर फार्मेसी का जो है लाइसेंस बनाने के बाद में, मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा आप कर लो, क्योंकि जब उसका लाइसेंस मिलता है तो आप चाहो तो फार्मेसी में चले जाओ, आप चाहो तो बीएससी फील्ड में चले जाओ, ये आपका दोनों बेनिफिट है। और जहां तक आपके मार्कशीट कटने की बात है तो कटने की तो बात दूर, आपको कोई कुछ भी नहीं कह सकता है कभी भी, क्योंकि आप अगर एक ही साथ में यूज नहीं कर रहे हो तो उसको क्या पता कि आपने कहां से क्या किया है, है ना। अभी तक इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं हुआ है कि आपके डिग्रियों को वो घर बैठे देख सके। तो मैं ये कहूँगा दिव्यांश जी कि आप ज़रूर करें और दोनों डिग्री का बेनिफिट भी उठाएं।